नालंदा जिले में संभावित बाढ के खत्रे को देखते हुए जिला प्रशासन के द्वारा अभी से ही तैयारियां तेज कर दी गई हैं। जिलाधिकारी के द्वारा सोसंदी गाओं के पास जमीनदारी बांध के खतिग्रस्त सुईस गेट के स्थल का भी निरीच्षन किया गया। निरीच्षन के क्रम में जिलाधिकारी ने स्थानिय लोगों से भी बातचीत की तथा उनके पूर्व के बाढ से संबंधित अनुभों के बारे में जानकारी ली। जिलाधिकारी ने अधिकारियों को बाढ को लेकर पूरी तयारी करने का भी निर्देश दिया। आज जिलाध प्रशाशन और जल्संसादन विबाग की टीम साथ में इरेक्षन की है और जहां जहां कमी दिखी लिए बांध पर उसको स्ट्रेंडिनिंग करने के लिए और जियो बैक दलवाने के आवश्यक्ता रहें जहां कहीं और चाती हुए इसको ठीक कराने के लिए न प्रशन के अंतरगर्ट अंदा के जिलाधिकारी महोदे दुल्चनपूर गाउंगे जहां पंचाने नदी का दोनों किनारे में जो कठा हुआ था और उससे सुपासंग मैफरिदा हवनपूरा सोंसा चरपांच पंचाई जो पार ग्रस हो जाता था उसका निरिशन किये और ततकाल स्कूटी इंजियर, चीफ इंजियर के साथ उन्होंने गहन मंतना किये और उसको ततकाल बनाने का अस्वासंदी है और स्वसंदी पंचाई हजारी लाल पूल के जो धसान हो गया था उसको आके अपने स्वेम जिलाधिकारी महोदे दुल्चनपूरा स्कूटी इंज झाल allergic है जिलाधिकारी में लाल